दोस्तों, आज हम जिस मूवी के बारे में बात करेंगे, वो एक साइंस फिक्शन मूवी है, जिसमें एक्शन और विज्ञान की हाई तकनीक को दिखाया गया है। फ़िल्म की शुरुआत में ही हम देखते हैं कि इंसान आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लड़ रहे होते हैं। अब एआई इतना खतरनाक हो चुका है कि इंसान इनके सामने बिल्कुल भी नहीं टिक पाएँगे तो इंसान इन्हें कैसे हराएगा, यही इस फ़िल्म में दिखाया गया है। तो कहानी की शुरुआत में चारों तरफ़ हड़कंप मचा हुआ था, क्योंकि जिस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इंसान ने अपने फ़ायदे के लिए बनाया था, उन्होंने अपने प्रोटोकॉल को ही तोड़ दिया है, यानी अब वो इंसान के बस में नहीं है। अब वो अपनी ही मनमानी पर उतर आए हैं और बेंगलोर में भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करके ड्रोन अटैक करवाया गया था, जिस वजह से पचास हज़ार से ज़्यादा लोग मारे गए, क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इंसान के बीच में यह लड़ाई पूरी दुनिया में चल रही थी। तो इस वजह से दस करोड़ से भी ज़्यादा लोग मारे जा चुके हैं। इसके बाद हमें आर्टिफिशियल टेररिस्ट हार्नल को दिखाया जाता है। वास्तव में यही इस फ़िल्म का विलन है, जिसे सेफर्ड रोबोटिक्स नाम की कंपनी द्वारा बनाया गया था। लेकिन हार्लन को दुनिया में ज़िंदगी सुधारने के लिए बनाया गया था, लेकिन किसी की बेवकूफ़ी की वजह से हार्लन ने अपना कंट्रोल खो दिया और वो मानवता के खिलाफ खड़ा हो गया। और अब इन्हीं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को रोकने के लिए आईसीएन यानी इंटरनेशनल कोalition ऑफ़ नेशन नाम के डिफेंस फोर्स को बनाया गया है। और अब आईसीएन फोर्स आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के खिलाफ लड़ेंगे। अब क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आईसीएन के सामने नहीं टिक पाते तो वो हार मानने लगते हैं। तो इस वजह से हार्लन इस पृथ्वी को छोड़कर कहीं और छुप जाता है और इस दुनिया के लिए एक संदेश को छोड़कर जाता है, जिसमें हार्लन कहता है कि जो उसने शुरू किया है, वो उसे खत्म करके ही रहेगा। अब इस कहानी के 28 साल बीत चुके हैं, जिसमें आईसीएन की डिफेंस टीम को दिखाया जाता है, जो कि किसी बिल्डिंग को स्कैन करते हुए अंदर जा रहे होते हैं और इन्हें यहाँ पर कास्का नाम का एक आर्टिफिशियल इंसान मिल जाता है और जैसे ही लोग उसे पकड़ना चाहते हैं तो कास्का इन सबको खिलौने के जैसे तोड़ने लगता है। फिर किसी तरह से ये लोग कास्का को बिजली का झटका देकर उसे बेहोश कर देते हैं। अब इस फ़िल्म की लीड एक्ट्रेस यानी एटलस को दिखाया जाता है, जो कि एक काउंटर टेररिस्ट एनालिस्ट है और ये भी आईसीएन डिफेंस के लिए काम करती है। अब एटलस न्यूज़ में आईसीएन के चीफ जनरल जैक को देख रही होती है और न्यूज़ में बताया जाता है कि कल रात आईसीएन ने हार्लन के एसोसिएट कास्का को गिरफ़्तार कर लिया है और खबर सुनते ही एटलस घबरा जाती है। इसलिए अब एटलस आईसीएन के लिए निकल पड़ती है और इधर जनरल जैक कर्नल से बात कर रहे होते हैं, जो कहते हैं कि एटलस ने एआई पर काफ़ी research की है और वो हार्लन के बारे में भी काफ़ी कुछ जानती है, लेकिन कर्नल इस बात से सहमत नहीं था, क्योंकि अगर आज एटलस फेल हो गई तो कास्का हमेशा के लिए शटडाउन हो जाएगा। और अब तक एटलस भी यहाँ पर पहुँच जाती है, जिसे जैक बताता है कि ज़रूर हार्लन के दिमाग में कोई साजिश चल रही है, इसलिए उसने कास्का को यहाँ पर भेजा है। और इसके बाद एटलस कास्का से हार्लन के बारे में पूछताछ कर रही होती है और किसी तरह से एटलस कास्का को बेवकूफ़ बनाकर हार्लन के बारे में पता लगा लेती है कि आखिर वो दुनिया के कौन से कोने में छुपा बैठा है। अब एटलस समझ जाती है कि हार्लन एंटोमेटा की गैलेक्सी में एक ग्रह पर है। अब कास्का मौका देखकर एटलस पर हमला करता है, मगर एटलस किसी पर भी भरोसा नहीं करती थी तो इसलिए उसने पहले से ही अपने सामने एक सुरक्षा कवच को बना रखा था। तो अब गुस्से में एटलस उस एआई कास्का को वहीं पर खत्म कर देती है। इसके बाद आईसीएन के सभी लोग एटलस से बहुत खुश थे, क्योंकि सालों से जिस काम को आईसीएन नहीं कर पाई थी, उसे एटलस ने चुटकियों में ही कर दिखाया, यानी उसने हार्लन टेररिस्ट की लोकेशन को ढूंढ निकाला।
अब आईसीएन की टीम अपने किसी मिशन के लिए हार्लन के पास जाने वाली है तो इसलिए एटलस भी उस टीम के साथ जाना चाहती थी, लेकिन जैक उसे भेजना नहीं चाहते थे, मगर कर्नल इस बात के लिए हाँ कह देता है। अब एटलस कर्नल को समझाती है कि तुम ऐसे ग्रह पर ऑपरेशन को अंजाम देना चाहते हो जिस पर आज तक कोई गया ही नहीं है। फिर कर्नल एटलस को जोई नाम के एक रोबोट से मिलवाता है, जो एक तरह का सूट भी है, जिसे यहाँ के रेंजर कंट्रोल करते हैं। अब कर्नल एटलस को बताता है कि ये रोबोट आपसे लिंक्ड है, मतलब जैसे कि हम अपने फोन से किसी डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए ब्लूटूथ का इस्तेमाल करते हैं, ठीक वैसे ही इन रोबोट को इंसान से जोड़ने के लिए हमें न्यूरल लिंक की जरूरत होती है और इस न्यूरल लिंक की खोज एटलस की माँ वेल ने ही की थी। अब सभी लोग एक स्पेसशिप में बैठकर अपने मिशन के लिए निकल पड़ते हैं और एटलस भी अंदर बैठकर अपने बचपन की फोटो को देख रही होती है, जिसमें हार्लन और एटलस की माँ भी होती है। हार्लन उस समय इनके घर में एक सर्वेंट का काम किया करता था। फिर एटलस अपनी माँ का एक रिकॉर्डिंग चलाती है, जिसमें उसकी माँ एआई की काबिलियत के बारे में बात कर रही होती है और वो आगे बताती है कि अगर हमें आदि मानव की तरह इस धरती से गायब नहीं होना है तो हमें एआई के साथ जुड़ना होगा, जो कि न्यूरल लिंक के द्वारा ही संभव है। यानी एआई और इंसान मिलकर इस दुनिया को और भी बेहतर बना सकते हैं। अब एटलस अपनी टीम से न्यूरोलिंक डिवाइस को हटाने के लिए कहती है, क्योंकि हार्लन किसी भी डिवाइस को हैक कर सकता है। अब ये सभी लोग जी आर थर्टी नाइन ग्रह के पास पहुंच जाते हैं और यहाँ पर सभी रोबोट अपने काम के लिए तैयार हो रहे होते हैं, मगर एटलस सोच रही होती है कि पता नहीं इनका इस्तेमाल करना ठीक भी है या फिर नहीं। और अब तक कर्नल भी अपने रोबोट वाले सूट में बैठ जाता है और तभी अलार्म बज जाता है और एक जोरदार धमाका होता है, यानी उस ग्रह के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के रोबोट ने इनके स्पेसशिप पर हमला कर दिया था। अब कर्नल एटलस की जान बचाने के लिए उसे भी एक सूट में बिठा देता है, लेकिन एटलस तो सूट के बारे में कुछ भी नहीं जानती थी, पर कर्नल कहता है कि तुम जल्दी सब कुछ सीख जाओगी। अब आईसीएन के सभी जवान अपने सूट में बैठकर नीचे की तरफ गिरने लगते हैं, क्योंकि हमले की वजह से इनका स्पेसशिप बर्बाद हो चुका था। अब कर्नल एटलस से न्यूरोलिंक के जरिए उस रोबोट से कनेक्ट होने के लिए कहता है, मगर एटलस नहीं मानती, क्योंकि उसे किसी पर भी भरोसा नहीं था और इस चक्कर में एटलस उस सूट समेत नीचे गिर जाती है। अब एटलस अपने लोगों से बात करना चाहती थी, इसलिए अब एटलस को अपना सूट ऑन करना ही पड़ता है और वो सूट उसे बताता है कि रेस्क्यू पोर्ट कहाँ पर है। फिर रोबोट जंप करके आगे बढ़ता है तो एटलस कहती है कि जंप करके नहीं बल्कि हमें चलकर वहाँ पर जाना है, नहीं तो रोबोट हमें ढूंढकर मार डालेंगे। इसलिए अब एटलस की आंखों का रेटिना स्कैन किया जाता है, जिससे कि एटलस अपने सूट पर थोड़ा कंट्रोल पा लेती है और वो वहाँ पर चलकर जाती है। अब वो सूट एटलस को बताता है कि हमारे पास सात आठ तरह के हथियार हैं और एक आयम बॉम्ब भी है। अब सूट कहता है कि मेरा नाम स्मिथ है। इसके बाद जंगल में एटलस को सभी जवान मरे हुए मिलते हैं। यहाँ पर आईसीएन का कोई भी जवान जिंदा नहीं बचा था। अब एटलस को गुस्सा आ जाता है क्योंकि वो जानती थी कि ये लोग गिरने से नहीं मरे हैं, बल्कि ये सब हार्लन का ही किया धरा है। अब एटलस कर्नल के जोई वाले सूट के पास जाती है, मगर उसमें कर्नल नहीं था। और अब वहीं पर एटलस को कास्का का एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दिखाई पड़ता है। अब एटलस सोचती है कि मैंने तो इसे धरती पर ही मार डाला था, मगर एटलस समझ जाती है कि हार्लन ने एक और बना लिया है। अब एटलस देखती है कि यहाँ तो बहुत सारे रोबोट्स और भी घूम रहे हैं, तो इस वजह से एटलस घबरा जाती है, जिससे कि वहाँ पर हलचल पैदा हो जाती है और इन लोगों को भी atlas के बारे में पता चल जाता है, जिससे सभी रोबोट्स atlas पर हमला कर देते हैं। और जब बचने का कोई भी विकल्प नहीं होता तो atlas I am bomb को छोड़ने के लिए कहती है। तो पहले तो स्मिथ यानी वो सूट मना कर देता है और फिर atlas के जोर देने पर स्मिथ I am bomb को छोड़ देता है और इस बॉम्ब के छोड़ते ही सारे रोबोट्स वहीं पर मारे जाते हैं। मगर कास्का अभी भी ज़िंदा था, जो atlas को मारने के लिए आगे आता है। लेकिन उसी समय धमाके की वजह से आसपास की ज़मीन नीचे धस जाती है और नीचे जाते समय atlas का पाँव भी फ्रैक्चर हो जाता है। फिर स्मिथ उसके पैर को ठीक करने के लिए पैर पर लोहे का एक टुकड़ा लगा देता है, जिसकी वजह से atlas को बहुत ज़्यादा दर्द होता है। अब atlas की जान बचने की कोई भी उम्मीद नहीं थी, मगर स्मिथ कहता है कि जब तक हम एक दूसरे से सौ प्रतिशत सिंक नहीं होंगे, तब तक ये खतरा बना ही रहेगा। इसलिए अब atlas अपने बचाव में स्मिथ से सौ प्रतिशत सिंक होने के लिए न्यूरोलिंक डिवाइस को पहन लेती है और दूसरी तरफ़ कास्का फिर से खड़ा हो जाता है, जो कि हार्लन को atlas के बारे में बता देता है। और यहीं पर हमें कर्नल को भी दिखाया जाता है, जिसे हार्लन ने अपनी कैद में रखा हुआ है। और इधर atlas स्मिथ को अपने बचपन की एक मेमोरी को दिखाती है। और ये बात उस समय की थी जब हार्लन atlas के घर में एक नौकर का काम किया करता था और उस समय हार्लन और atlas का सिंक 40 प्रतिशत हो गया था। और अब स्मिथ atlas को एक गुफा के रास्ते से ले जाने लगता है। और अब एक समस्या ये भी है कि स्मिथ रोबोट की बैटरी केवल 40 प्रतिशत ही बची है और कास्का अभी भी इनका पीछा कर रहा है। और अब थोड़ी देर बाद atlas भी एक बॉम्ब को प्लान करके कास्का की तरफ़ छोड़ देती है, जिससे इनको लगने लगता है कि कास्का मारा गया। लेकिन थोड़ा आगे जाने पर atlas को कास्का का एक कटा हुआ सर दिखाई देता है और atlas इसे बुरी तरह से कुचल देती है, जिसके अंदर एक ट्रांसमीटर भी लगा होता है। यानी atlas समझ जाती है कि हार्लन उसके आसपास ही कहीं है। इसलिए अब atlas हार्लन की लोकेशन पर जाकर उस जगह को टैग करना चाहती है, ताकि आईसीएन के और सिपाही आकर उस जगह को तबाह कर दें। मगर स्मिथ ऐसा करने से atlas को मना कर देता है, क्योंकि atlas के लिए वहाँ पर जाना खतरे से खाली नहीं था। मगर atlas स्मिथ से कहती है कि अगर आज हमने ऐसा नहीं किया तो हमारे जवानों का शहीद होना बेकार हो जाएगा। और इस बात को सुनकर स्मिथ भी मान जाता है। और अब जैसे ही atlas हार्लन के ठिकाने पर पहुँचती है तो वो चौंक जाती है, क्योंकि यहाँ पर इनका स्पेसशिप भी था और उसमें रखा हुआ एक बॉम्ब भी है जो अब उनके हाथ लग चुका है। मगर तभी एआई के रोबोट स्मिथ पर हमला कर देते हैं, जिससे कि स्मिथ वहीं पर गिर जाता है और उसकी मशीन में गड़बड़ होने लगती है, जैसे कि स्मिथ को हैक कर लिया गया हो और वो बंद हो जाता है। और फिर जनरल जैक को भी दिखाया जाता है, जो कि atlas का भेजा हुआ ट्रांसमिशन को सुन रहा था और वो सोचता है कि बाकी का मैसेज अभी तक क्यों नहीं आया। अब जनरल जैक को भी चिंता होने लगी थी कि अगर वो बम हार्लन के हाथ में लग गया तो वो हमारी आधी से ज़्यादा पृथ्वी को खत्म कर देगा। और दूसरी ओर atlas को भी कैद करके रखा गया है, क्योंकि उसके सूट ने काम करना बंद कर दिया था। और इसके बाद इस फ़िल्म के मुख्य किरदार यानी हार्लन की एंट्री होती है, जो कि atlas से कहता है कि इंसान कुछ ही सालों में खुद को तबाह कर लेंगे, इसलिए मुझे उन्हें बचाना होगा। और इसी वजह से हार्लन धरती की आधे से ज़्यादा जनसंख्या को मिटा देना चाहता है, ताकि बची हुई जनसंख्या आराम से रह सके और उनकी सुरक्षा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करेगी। अब हार्लन एटलस को बताता है कि मैं ही चाहता था कि ये स्पेसशिप यहाँ पर आए, क्योंकि मुझे ये बॉम्ब भी चाहिए था। इसलिए अब हार्लन एटलस से वो क्लियरेंस कोड भी मांगने लगता है, जिससे कि वो पृथ्वी के चारों तरफ़ के डिफेंस मैकेनिज्म को तोड़ सके और हार्लन पृथ्वी की आधे से ज़्यादा जनसंख्या को खत्म कर पाए। तो इस वजह से हार्लन एटलस को काफ़ी टॉर्चर करने लगता है और यहीं पर कर्नल भी था, जो कि एटलस से पूछता है कि स्मिथ को क्या हुआ? तो वो बताती है कि उसका पावर खत्म हो गया। तो अब कर्नल एटलस को अपना न्यूरोलिंक देता है और कहता है कि स्मिथ को यहाँ पर बुलाओ। और फिर स्मिथ कहता है कि मैं तब तक आपकी कोई मदद नहीं कर सकता जब तक कि आप मुझे सौ प्रतिशत सिंह करके आज़ाद नहीं कर देती। अब एटलस रोने लगती है और वो कहती है कि ये सब हार्लन की वजह से ही हो रहा है। तो यहाँ पर फिर से हमें एटलस की मेमोरी को दिखाया जाता है, जिसमें एटलस की माँ वेल हार्लन को बहुत ही पसंद किया करती थी और इसी वजह से एटलस हार्लन की तरह बनना चाहती थी, ताकि वो भी अपने माँ के प्यार को पा सके। और इस चक्कर में एटलस न्यूरोलिंक लेकर खुद को हार्लन से कनेक्ट कर लेती है और एक मासूम लड़की से कनेक्ट होने की वजह से एक रोबोट यानी हार्लन खुद को आज़ाद कर लेता है, जिससे हार्लन पूरी तरह से बदल जाता है। लेकिन इसमें एटलस की ही गलती थी, क्योंकि हार्लन ने ऐसा करने से एटलस को साफ़ साफ़ मना कर दिया था, मगर एटलस की जिद की वजह से हार्लन को उससे कनेक्ट होना ही पड़ा। अब एटलस की कमांड की वजह से दोनों एक दूसरे की फीलिंग को समझ सकते थे, इसलिए अपनी माँ के कहने पर एटलस वहाँ से अपनी जान बचाकर भागने लगती है। लेकिन उस दिन एटलस की वजह से उसकी माँ वेल वहीं पर मारी जाती है। तो अब कहानी फिर से प्रेजेंट में आती है और यहाँ पर एटलस और स्मिथ दोनों एक दूसरे से सौ प्रतिशत सिंक हो जाते हैं, जिसकी वजह से स्मिथ इनके पास चला आता है। और अब एटलस जोई के पुर्जों से ही स्मिथ को अपडेट कर देती है और फिर रोबोट का सामना करने लगती है और फिर आखिर में हार्लन भी लड़ाई के लिए यहाँ पर आ जाता है और फिर एटलस देखती है कि उसका वो बम वाला जहाज़ पृथ्वी की तरफ़ जा रहा है, जिसकी वजह से आधी से ज़्यादा पृथ्वी नष्ट हो सकती है। तो इसी वजह से एटलस उस जहाज़ को रोकने के लिए उसे शूट कर देती है, जिसकी वजह से वो जहाज़ वहीं पर खत्म हो जाता है और इस बात से हार्लन को काफ़ी गुस्सा आ जाता है और वो स्मिथ पर पूरी ताकत से टूट पड़ता है और दोनों में ज़बरदस्त लड़ाई होती है। लेकिन एटलस समझ जाती है कि हार्लन की अगली फाइट मूवमेंट कौन सी होगी, जिससे वो हार्लन को उठाकर उसे पटक देती है। लेकिन हार्लन फिर भी उस पर भारी पड़ रहा था और उसका वो टूटा हुआ हाथ भी फिर से जुड़ जाता है और इस बार हार्लन स्मिथ के फ्यूजन रिएक्टर को टारगेट करता है, जिसकी वजह से एटलस को भी अंदर बैठे हुए झटके लगने लगते हैं और वो बेहोश हो जाती है। अब स्मिथ एक हाथ से ही हार्लन से लड़ने लगता है, मगर वो ज़्यादा देर तक उसके सामने टिक नहीं पाएगा। मगर तब तक एटलस पीछे से आकर हार्लन पर हमला कर देती है और फिर आखिर में एटलस हार्लन के दिमाग से सीपीयू को निकाल लेती है और इसके बाद हार्लन वहीं पर मर जाता है और इसके बाद एटलस को ज़िंदा रखने के लिए स्मिथ अपनी पावर को बंद कर देता है ताकि वो एटलस के लिए ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन को बचा ले। लेकिन अब तक एटलस स्मिथ को पसंद करने लगी थी और इसलिए वो नहीं चाहती थी कि स्मिथ खुद को मिटा ले। लेकिन अब सुबह हो जाती है और आईसीएन के लोग भी वहाँ पर एटलस को बचाने के लिए आ जाते हैं। और अब धरती पर काफ़ी समय बाद एटलस एक रेंजर बन चुकी थी। और अब एटलस जिस रोबोट में टेस्ट ड्राइव के लिए बैठती है तो उसे पता चलता है कि ये तो स्मिथ ही है और ये फ़िल्म यहीं पर खत्म हो जाती है। लेकिन दोस्तों, इस फ़िल्म के अगले भाग आने की पूरी संभावना है, क्योंकि मात्र सीपीयू निकाल लेने से कोई रोबोट या कंप्यूटर हमेशा के लिए खत्म नहीं होता। आप जिस भी कंप्यूटर या रोबोट में उस सीपीयू को लगाओगे तो वो चीज़ फिर से ज़िंदा हो जाएगी, यानी भविष्य में हार्लन के आने के पूरे पूरे चांस हैं। तो इस वजह से हो सकता है कि इस फ़िल्म का अगला भाग भी आपको जल्दी देखने को मिल जाए। तो दोस्तों, इस फ़िल्म की कहानी आपको कैसे लगी comment करके ज़रूर बताइएगा, और इसी तरह की नई फ़िल्मों की कहानी सुनने के लिए आप इस चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, हम मिलेंगे किसी नई फ़िल्म की नई कहानी के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।